Hey guys welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स आज मैं आपको कैनवस बनाना सिखाऊँगी और भी without buckram. So let's go. तो हमें चाहिए एक कार्डबोर्ड। आप कोई सा भी कार्डबोर्ड ले सकते हो। फिर उसके बाद हमें स्केल ले लेना है। हमें इसे कुछ टेन सेंटीमीटर तक लाइन खींच लेनी है या टेन से इलेवन सेंटीमीटर तक भी आप खींच सकते हो। तो मैं यहाँ पर इलेवन सेंटीमीटर खींच रही हूँ और फिर और जो इसकी चौड़ाई है, मैं थर्टी सेंटीमीटर खींच लेती हूँ और उसके बाद कुछ इस तरीके से नीचे भी खींच लेना है हमें थर्टीन सेंटीमीटर तक और इसकी लंबाई हमें इलेवन सेंटीमीटर तक ही खींचना है। फिर इसे कैंची के हेल्प से कट कर लेना है। इसे कट करने के बाद हमें इसे दूसरे कार्डबोर्ड के साथ भी कट कर लेना है। तो हमें इन दोनों को कट करने के बाद ग्लू की हेल्प से या टेप की हेल्प से चिपका देना है। कुछ इस तरीके से चिपका देना है। फिर उसके बाद हमें एक पेपर ले लेना है। फिर उसके बाद इस पेपर को नीचे रख देते हैं। फिर ये कार्डबोर्ड भी रख देते हैं। फिर उसके बाद स्केल से हमें यहाँ पर लाइन खींचना है एक, और एक यहाँ पर, और एक यहाँ पर खींचना है, और एक यहाँ पर, और एक यहाँ पर लाइन खींचना है हमें, और एक यहाँ पर कुछ इस तरीके से। फिर उसी तरह यहाँ पर भी हमें एक लाइन खींचना है और एक यहाँ पर। फिर इसने कट कर लेना है। फिर इसे यहाँ से लेना है थोड़ा और कुछ यहाँ से हमें ट्रांसपेरेंट टेप की हेल्प से इन्हें कुछ इस तरीके से चिपका देना है। फिर इस तरह भी यहाँ पर भी चिपका देना है। जैसे चिपकाने के बाद हमारा कैनवस रेडी है। कितना क्यूट है। तो ऐसे ही कैनवस मैंने बहुत सारे बनाए हैं। तो ये फर्स्ट कैनवस है जिसमें मैंने पेंटिंग कर रखा है और एक ये पर्पल मूड वाली और एक ये कैनवस है जिसमें मैंने जुगनू पेंटिंग की है और एक ये मैंने मोटा वाला कैनवस बनाया था जिसमें मैंने फोर फ्रेंडों की ड्राइंग की है। आपको मेरी पेंटिंग कैसी लगी? तो आपको मेरी होममेड वाली कैनवस कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो तब तक के लिए बाय।